आक के पत्ते से वशीकरण, मदार के पत्ते से वशीकरण भी आप कर सकते हैं। दोस्तों, मदार को सामान्य भाषा के अंदर आंकड़ा कहा जाता है। आंकड़ा रेगिस्तान के अंदर बंजर भूमि से उगता है। इसके सफ़ेद फूल लगते हैं और इसके अंदर सफ़ेद जैसा दूध जैसा पदार्थ निकलता है। आंकड़ा जंगल के अंदर भी उगा होता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं। नमस्कार दोस्तों, मैं बीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? मैं एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर आप सभी का मेरे चैनल changeyourfortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं उन उपाय की तरफ जो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि आंकड़े के पेड़ से आप किस तरह से वशीकरण किसी का कर सकते हैं। आंकड़ा या मदार का प्रयोग कई प्रकार की तांत्रिक क्रियाओं के अंदर किया जाता है। दोस्तों, मदार के प्रयोग से प्रेत को सिद्ध करने का काम भी किया जाता है। ऐसी स्थिति के अंदर मदार के पेड़ में पानी डाला जाता है। इसके अलावा यदि कोई गंभीर बीमार है और ठीक नहीं हो रहा है तो मदार के पेड़ की जड़ का ताबीज के अंदर रखें और काले धागे को बांधकर गले के अंदर धारण कर लें तो रोगी अपने आप ठीक हो जाता है। इतना ही नहीं, ज्योतिष के अंदर तो यह तक माना जाता है कि यदि आपके घर के सामने एक मदार का पौधा है तो उसके प्रभाव से आपके घर के अंदर कभी भी नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं करेंगी। मदार के पत्ते से किस तरह से वशीकरण किया जाता है मैं बताऊंगी आपको दोस्तों। गोरोचन और सफ़ेद मदार की जड़ को किसी भी शनिवार के दिन लाएं और साथ ही एक पत्ता तोड़कर ले आएं। इससे पहले मदार के पौधे से प्रार्थना करें कि अब उनको अब इनको पीस लें और किसी मदार के पत्ते को धोकर उसके ऊपर घी के अंदर मिलाएं। अब आप इसका प्रयोग करके तिलक करके जिसके भी सामने जाएंगे वह आपके वश में हो जाएगा। ये बहुत ही उपयोगी टोटका है और बहुत ही चमत्कारी टोटका है। दोस्तों, बहुत ध्यान से वीडियो देखिएगा, स्किप करके ना देखिएगा, नहीं तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा। इसलिए मैं थोड़ा स्लो बताती हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाए। aakkepattesevashikaran और बकरी के दूध से वशीकरण, ये भी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। सबसे पहले आपको किसी सफ़ेद आक का एक पत्ता और जड़ लेकर आनी है। उनको साफ पानी से धोकर रक्त गुजा को बकरी के दूध में पीस लें। दोस्तों, रक्त गुजा एक आती है मोती के जैसा, उसके साथ आपने बकरी के दूध में पीस लेना है और इनको सबको मदार के पत्ते में रखकर ओम नमः श्वेत गात्रे सर्वलोक वंश करी दुष्टान वंश कुरु कुरु नाम बोले वंश मान्य स्वा मंत्र का 301 बार जाप करें। अगर आप नहीं करना चाहते हैं ये जाप तो और भी मैंने इसमें बताऊंगी उपाय कि किस तरह से करने हैं। अगर आप इस मंत्र को नहीं करना चाहते, इस उपाय को नहीं करना चाहते तो अगले उपाय को आप कर सकते हैं। इसके बाद उसका तिलक कर लें। अगर आपने उसका मंत्र जाप कर लिया है और उसको जो मैंने बताए हुए बताया है उस तरह से कर लिया है तो उसका तिलक धारण कर सकते हैं आप। अब यदि आप उस व्यक्ति के सामने जाएंगे तो वह व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा जिसका नाम आपने मंत्र को बोलते समय लिया था। सफ़ेद मदार की जड़ और पत्ते से वशीकरण। दोस्तों, सबसे पहले किसी भी दिन एक सफ़ेद मदार की जड़ लेकर आएँ और उसके साथ ही एक सफ़ेद मदार का पत्ता भी तोड़कर ले आएँ। इस पत्ते को घर के बाहर वाले कोने के अंदर दबा दें और फिर जड़ को गणेश चतुर्थी से अनंत चतुर्थी तक नित्य ओम गै गणपते नमः मंत्र का जाप करते हुए पूजा करें। दोस्तों, ये मंत्र बहुत ही आसान है, ओम गण गणपते नमः। इसका आप जाप करें और उसको अपने वश में करना है, जिसको भी आप चाहते हैं उसके बारे में बोलें और जब समय पूर्ण हो जाए तो इन सबको ले जाकर किसी पानी के अंदर बहा दें। मदार के पत्ते से प्रचंड वशीकरण। मदार के पत्ते का ये वशीकरण बहुत ही चमत्कारी है दोस्तों। ये बहुत ही उपयोगी तरीका है। इसको करने के लिए आपको किसी भी मदार के पौधे के पास जाना है और उसके अंदर एक ऐसा फूल तलाश करना है जिसके दोनों तरफ पत्ते हों। अब इस पत्तों पर हनुमान जी के मंदिर में लाया गया सिंदूर घी से अपने और उस व्यक्ति का नाम लिखें जिसको आप वश में करना चाहते हैं और उसके बाद मूली के द्वारा दोनों पत्तों को फूल के चारों ओर बांध देने के बाद वशीकरण हो जाता है। यह बहुत ही प्रचंड प्रयोग है, इसका प्रयोग कभी भी खाली नहीं जाता है। श्वेतार्क के पत्ते से शत्रु वशीकरण। दोस्तों, इस तरीका केवल अपने शत्रु के ऊपर ही प्रयोग करना चाहिए, इससे कभी भी अपनी प्रेमी का या किसी अन्य पर प्रयोग नहीं करना चाहिए। श्वेतार्क का सादा पत्ता तोड़ लें और उसके ऊपर मदार के ही दूध से अपने शत्रु का नाम लिखें और फिर उस पत्ते को वहीं पर ज़मीन के अंदर दबा दें। बस आपका काम हो गया और शत्रु सदा आपके वश में रहेगा। मदार के फूल से वशीकरण किस तरह से होते हैं वो भी मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। इस विधि को आपको सोमवार को करना है और आसान आसान लगाकर बैठना है। आसन लगाकर ज़मीन पर आपको बैठना है। आप सोमवार के दिन किसी मदार के पौधे के पास जाएं और ग्यारह फूल तोड़ लाएं और उन फूलों को हाथ में रखकर मंत्र का एक सौ इक्कीस बार उच्चारण करें। ओम नमो वशीकरणम सफलतम सफलम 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 सफलम। और उसके बाद इन फूलों को किसी कटोरी के अंदर डालें और फूलों पर रोली और गंगा जल भी डाल दें और इन सबको पीस लेना चाहिए। फिर उसके बाद आपको एक सफ़ेद पेपर के ऊपर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसको आप वश में करना चाहते हैं। कागज़ के ऊपर एक स्वास्तिक का चिन्ह बना लें और फिर इस कागज़ को मोड़ देना है और फिर कागज़ को हाथ में रखकर 21 बार उच्चारण करना है और सारी वस्तुओं को जल के अंदर ही प्रभावित कर देना है। और जल के अंदर सामग्री प्रवाहित करें तो किसी से भी बात ना करें और पीछे मुड़कर भी ना देखें। दोस्तों, मदार के पौधे में जल डालकर कैसे वशीकरण जाता है वो मैं आपको बताऊंगी। ये बहुत ही खतरनाक प्रयोग है और इसको बिना गुरु के कभी भी नहीं करना चाहिए। ये बेकार का टोटका है, लेकिन आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। आमतौर से इस तरीके के अंदर आपको सुबह और शाम को लैट्रिन जाना है और वो भी पानी लेकर, अब लैट्रिन से बचा हुआ पानी मदार के पौधे के अंदर डाल देना है। ये पूरे इकतालीस दिन तक करना है और इकतालीसवें दिन आपको एक मदार के पीर के दर्शन होंगे और आपसे पूछेंगे कि आपने किस तरह से याद किया, तो आप उनसे अप, अपनी इच्छा बोल सकते हैं कि मैं चाहता हूँ कि आप मेरी हर मनोकामना पूरी करें। बस ये वचन लेने के बाद जब भी प्रयोग करोगे, मदार के अंदर दो दिन पानी डालें, फिर अपनी मनोकामना को बोलें, आपका काम पूरा हो जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही अचूक टोटका है, लेकिन अगर आपको ठीक लगे तो करना, वरना और बहुत सारे टोटके मैं बता रही हूँ, उनको आप कर सकते हो, उनसे वशीकरण आप कर सकते हो। मदार के पौधे के नीचे बैठकर आपने जप करना है। ब्रह्म मुहूर्त के अंदर स्नान करने के बाद किसी भी श्वेत मदार के नीचे आसन पर बैठ जाएं और फिर वहाँ पर रोजाना एक माला और ओम गणपते नमः का जाप एक माला करें। इससे पूर्व उस व्यक्ति का नाम बोलें जिसको आप वश में करना चाहते हैं। दोस्तों, मदार की जड़ भी वशीकरण के काम आती है। मदार की जड़ से प्रचंड वशीकरण होते हैं। मदार की जड़, घुघुची की जड़, शक्कर, तिल एवं गाय का घी सबसे पहले एकत्रित करें और उसके बाद हवन कुंड बनाएं। सबसे पहले अपने मन में उस इच्छा को रखें जिसको आप पूरा करना चाहते हैं। यदि आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं तो मन ही मन इसके बारे में सोचें और एक सौ आठ बार आहुति दें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें।
दोस्तों, सफ़ेद आक का फूल क्या होता है इसके बारे में बताती हूँ आपको। सफ़ेद मिट्टी के पौधे को गणपति जी का रूप माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यदि पुराने सफ़ेद मिट्टी के पौधे की जड़ें खोदी जाती हैं और यदि इसकी जड़ से गणेश की मूर्ति प्राप्त होती है तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि इस मूर्ति की पूजा करने से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। जिस घर में ये प्रतिमा स्थापित है वहाँ हमेशा रिद्धि सिद्धि और अन्नपूर्णा की दुकान, साथ ही साथ लक्ष्मी जी का निवास भी होता है। प्राचीन काल में साधक इस मंत्र को अपने स्वयं के धन की थैली में प्राप्त करते थे और बाद में उतने ही धन को निकाल लेते थे जितना भी अपनी मुट्ठी में ले सकते थे। ये माना जाता है कि जितना अधिक पैसा उस बैग में निकाला जाएगा उतना ही अधिक पैसा बैग में बन जाएगा। दोस्तों, ये सब बातें जो है मैंने आक के पत्ते के बारे में बताई हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये सब बातें पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो में की नोटिफिकेशन जो भी है वो समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.